एक वर्स में तमिल्नाडो यो मन्य दक्षणी राज्जों से कासी आने वाले प्रेटकों और सरधालों की संख्या में भारी बिर्दी देखने को मिली है कासी और तमिल्नाडो में बारतिय संस्कृति के सभी तट्व समान रूप से संग्रक्सित हैं कासी के धार्मिक मेहत्व के करण तेश के सभी भागों के लोग सदियों से यहाँ आते रहे हैं इसे गंगा जी के तट पर बसीवी ये पवित्र नगरी भारत की धर्म संसकृति और आध्यात्मिक चेत्ना का केंद्र बनीवी है यहां ज्यान, धर्म, दर्सन, संस्कृति, साहित्य, कला और सिल्प का अद्बुद समागम है इसी तरह तमिल नाडु भी प्राचीन काल से ही संस्कृति, ज्यान, कला, सिल्प और साहित्य का केंद्र रहा है तमिल भासा का साहित्य, अत्यंत प्राचीन और संब्रिद है, भारत में संस्कृति एवां तमिल साहित्य सबसे प्राचीन साहित्य है समस्त भारतिय भासाएं और उनका साहित्य सभी को अपने में समाहित करता है समावेसी सांस्कृतिक प्रेणा का यस्रोत समात में सदभा और समरस्ता बनाए हुए है कासी तमिल संगम के आयोजन से तमिल लाडु के अथिपी नकेवल उत्तर प्रदेश और कासी की समरित सांस्कृतिक विरासा से परचित होंगे अभी तो तर और दक्षिन के इस संगम से हमारे सांस्कृतिक राश्टवाद को एक नया बल भी मिलेगा